मित्रांत एजुकेशन सेंटर में मैं आर.D.CHANDRA आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के बारे में इधर चर्चा गर्म है, अर्थात देश में इसकी चर्चा हो रही है। सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है क्या, अर्थात एक जिला है, उस जिले का जो बहुत चर्चित वस्तुएँ हैं जिसे अंतर्राष्ट्रीय ख्याति पहले भी मिल चुकी है, वैसे वस्तु वैसी वस्तुओं को एक बाजार देना, एक अंतर्राष्ट्रीय बाजार देना, यही है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। लेकिन इसमें कुछ बदलाव किया गया है जिसकी चर्चा हम लोग बाद में करेंगे। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि यह योजना कब देश में लागू की गई थी। स्पेशली ये जो बिहार से जुड़ी हुई परीक्षाओं की तैयारी करते हैं उसके लिए अत्यंत आवश्यक है ये विषय। 30 जून 2020 को यह प्रोडक्ट सॉरी यह योजना लागू की गई थी। जब यह योजना लागू की गई थी तब ये कृषि विभाग के पास योजना के क्रियान्वयन के संबंधित सारे अधिकार थे, लेकिन इसे अब उद्योग विभाग के जिम्मे दे दिया गया है। जब से उद्योग विभाग के जिम्मे दिया गया, इसमें भारी बदलाव किया गया। बदलाव क्या-क्या हुए हैं? कुछ ऐसी वस्तुओं को जोड़ी गई है और कुछ ऐसी वस्तुओं को जो कि उचित नहीं थी उसे निकाल करके उसकी जगह पर दूसरी वस्तु को जोड़ा गया। जब इसकी शुरुआत हुई थी तब हमारे बिहार राज्य के 38 जिलों के लगभग 23 प्रोडक्ट को चयनित किया गया था, किंतु जब ये कृषि विभाग से उद्योग विभाग के पास योजना आई, इसकी सारी जिम्मेदारी आई, तब इसमें बदलाव किया गया। अब 38 जिलों के 55 प्रोडक्ट्स को चिन्हित किए गए हैं जिन्हें अब अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में बेचा जाएगा। कुछ ऐसे जिले हैं जिन जिलों के वस्तुओं को बदला गया या फिर उसमें जोड़ा गया, जैसे पटना है, भागलपुर है, मुजफ्फरपुर है। ये कुछ ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर कि पहले कुछ और वस्तुएँ मिलती थी जिसकी चर्चा हम लोग बाद में करेंगे, लेकिन इसमें अभी तीन वस्तु तीन तीन वस्तुओं को जोड़ी गई है। साथ ही सहरसा, सिवान, शिवहर, शेखपुरा और सारण से एक एक उत्पाद लिया गया है, अर्थात एक एक वस्तुएँ ली गई है। और बिहार राज्य के 16 जिलों से तीन तीन उत्पाद लिए गए हैं और 17 जिलों से दो दो उत्पाद लिए गए हैं। इस योजना के तहत जो है फसल, सब्जी, फल सहित जो भी विभिन्न प्रकार की कलाएँ हैं, जो गारमेंट्स उद्योग हैं वहाँ पर, उन सभी को बढ़ावा इस योजना के तहत दी जाएगी या दिया जाएगा। और इस योजना के क्रिया क्रियान्वयन में किसी प्रकार की दिक्कतें नहीं आई, नहीं आए, इसके लिए जो है सरकार की तरफ से दस हज़ार करोड़ रुपए दिए जाएँगे अनुदान के तौर पर, ताकि इस योजना का क्रियान्वयन सही से हो सके। अब कुछ ऐसे ज़िलों की बात करते जहां पर कुछ बदला गया है और कुछ जोड़ा गया है। जैसे नालंदा में आलू की जगह अब बावन बूटी और सिलाब खाजा प्रोडक्ट अंतर्राष्ट्रीय वस्तुओं के लिए तैयार किया जाएगा। पटना में पहले प्याज था, लेकिन अब वहाँ पर ब्रास, मेटल वर्क्स, टिकुली पेंटिंग और गारमेंट एंड एक्टिव वियर, इसको वहाँ पर बढ़ावा दिया जाएगा। पश्चिम चंपारण में गन्ना की जगह मिर्चा, चूड़ा एवं रेडीमेड गारमेंट को बढ़ावा दिया जाएगा। और बांका में कतरनी चावल के साथ साथ सिल्क को भी जोड़ा गया है। और हमारे आसपास में जो एक ज़िला है भागलपुर, वहाँ सिल्क साड़ी के साथ साथ मंजूसा पेंटिंग और जर्दालू आम को बढ़ावा दिया जाएगा। तो इससे क्या होगा, हमारे बिहार राज्य में रोज़गार के अवसर बढ़ेंगे और मुझे लगता है कि ये योजना बहुत ही आने वाले दिनों में कारगर साबित होने वाली है। रोज़गार की तरह अगर देखा जाए तो रोज़गार में संभावनाओं की तरह अगर देखा जाए तो ये बहुत ही कारगर योजना होने वाली है। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर कुछ नई खबरों के साथ।